Guys welcome to BHU Psychology. I hope आप सब अच्छे होंगे। सो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा प्रैक्टिकल जो है two way analysis of variance means ANOVA. तो सबसे पहले एम है to solve a two way analysis of variance problems and interpret it. Following the data represent the numbers of unit per day turn out by the eight different workers with two different machines. Means कि हमारा ये जो ए वन और ये ए टू ये हमारा मशीन्स है और जो यहाँ पे आप B one B two B three B four देख रहे हैं ये हमारा क्या है वर्कर्स। तो टोटल कितना है हमारे पास एट वर्कर्स, ठीक, एट डिफरेंट वर्कर्स है B one B two B three four और इधर बी वन बी टू, तो टोटल कितने हो गए हमारे पास एट हो गए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है मशीन्स और ये हमारे डिफरेंट टोटल वर्कर्स। तो हमारा जो टोटल नंबर्स ऑफ एन हो जाएगा तो वो कितना हो जाएगा एटी हो जाएगा। अब एटी कैसे हो रहा है, दस बीस तीस और ये चालीस, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी, इसको हम ऐड किए हैं तो कितना आ जाएगा ये एटी आ जाएगा। ठीक है, ये टोटल हमारा एन निकल गया। अब हम बात करते हैं अपने सॉल्यूशन की। तो सबसे पहले सॉल्यूशन पे आते हैं। सॉल्यूशन में हमने क्या किया है, जो ये वाला है ये वाला है इसको यहाँ पे रख दिया है और जो ये वाली वैल्यू सारी थी उसको यहाँ पे रख दिया है। ठीक, यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब हम आते हैं आगे। तो अब हमने क्या किया, जो ये टू है इसका हम स्क्वायर किए, ये फोर का स्क्वायर किए, ये फाइव का स्क्वायर किए, फिर ये एट का स्क्वायर किए। ऐसे ही सबका स्क्वायर कर करके यहाँ पर लिख लेना है जितने भी हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम नीचे आते हैं। नीचे वाले में भी सेम हमने यही किया है, फाइव का स्क्वायर किया है ट्वेंटी फाइव आ गया है, एट का स्क्वायर किया है सिक्सटी फोर आ गया, इलेवन का स्क्वायर किया है टू वन टू आ गया, फिर से इलेवन का स्क्वायर टू वन टू, फिर यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, इलेवन का square one twenty two. I hope यहाँ तक क्लियर होगा। फिर ऐसे ही सबका स्क्वायर कर करके आप यहाँ पर लिख लेंगे। लिखने के बाद आप क्या करेंगे, सबका टोटल करेंगे, इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, चारों का आप टोटल कर करके यहाँ पे लिख लेंगे अलग अलग। ठीक है, उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद इन सब का टोटल करना है। जैसे यहाँ पे लिखा है thirty three, fifty, sixty eight, ninety one, इनको प्लस करना है। जैसे thirty three, fifty, sixty eight, ninety one, तो टोटल कितना आ जाएगा हमारे पास टू फोर्टी टू। सेम नीचे वाले में भी हम करेंगे fifty eight plus eighty eight plus ninety seven plus ninety eight, तो हमारे पास टोटल कितना आ जाएगा थ्री फोर्टी वन। हमें स्क्वायर की ऐड करने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारा इसी से काम हो जाएगा। एक सेकेंड, ये क्या हो गया, चलो ठीक है। उसके बाद हम नीचे आते हैं। अब हमें क्या करना है कि हमें thirty three plus fifty eight को ऐड करना है, मतलब ये थर्टी थ्री और ये फिफ्टी एट, ये ए वन था हमारा, ठीक, और ये ए टू था। ये क्वेश्चन में गिवन है ना, यही वाला मैंने लिया, ये ए वन और ये ए टू, ठीक, सेम ये यही है यहाँ पर, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, आप लोग लिख लीजिएगा। ये ए वन है हमारा और ये क्या है हमारा ए टू है, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ पे ऐड करना है थर्टी थ्री और fifty eight, thirty three fifty eight के हमारा क्या आ गया यहाँ ninety one, fifty eighty eight, fifty eighty eight, one thirty eight आ गया, sixty eight ninety seven, sixty eight ninety seven हमारा क्या आ रहा है यहाँ पर वन सिक्सटी फाइव। उसके उसके बाद क्या है ninety one ninety eight, ninety one ninety eight, one eighty nine. I hope यहाँ तक क्लियर होगा। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या है ग्रैंड सम। ग्रैंड सम, तो ग्रैंड सम हम किसको लेंगे, जो हमारे ये वाली वैल्यू है, ये thirty three fifty sixty eight ninety one fifty eight eighty eight ninety seven eighty eight, इसको हम टोटल करेंगे। तो टोटल करके हम यहाँ पर लिखेंगे, ये हमारा ग्रैंड सम निकल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे बात कर रहा है ग्रैंड सम ऑफ स्क्वायर, तो grand sum of square, square में ये ये दोनों की बात कर रहा है, तो हम ये ए वन और ए टू को ऐड करके यहाँ पर लिखेंगे, ठीक। One ninety one two sixty four seven two eight four one plus, फिर इनको पूरा ऐड करके सेम यहाँ पर लिखना है। लिखने के बाद जो हमारा फर्स्ट स्टेप इसमें आता है, सबसे पहले करेक्शन आता है, तो करेक्शन हम फाइंड आउट करेंगे। तो हमारा करेक्शन क्या है, करेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, sigma x square whole square by sorry sorry sigma x square का whole square divided by N होता है। ये हमारा होता है फॉर्मूला, यहाँ पे लिखा हुआ है सिग्मा एक्स का whole square divided by N. तो सिग्मा एक्स हमारा क्या है, सिग्मा एक्स ये फाइव एट थ्री। अब इसमें कंफ्यूज मत हो जाइएगा एक्स स्क्वायर में, ठीक है। यहाँ पे एक मिस्टेक है, आप थोड़ा करेक्शन कर लीजिएगा। जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना ग्रैंड सम, ये सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर है, ठीक। यहाँ पे ये ये जो यहाँ बाहर लिखा हुआ है ब्रैकेट के स्क्वायर, ये अंदर होगा, ये चीज़ होगा यहाँ पे, ठीक है। आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा, सिग्मा एक्स का होल स्क्वायर, ठीक। अब इसका करेक्शन का फॉर्मूला होता है सिग्मा एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाई एन। तो सिग्मा एक्स हमारा कितना है five eight three, five eight three का whole square divided by N. N हमारा कितना था, एटी था। यहाँ पे हमने फाइंड आउट किया था सबसे पहले एन हमारा एटी है, तो हम सिग्मा एक्स की वैल्यू पुट करेंगे और एटी इसका स्क्वायर करेंगे, ये फाइंड आउट करेंगे, इसका डिवाइड करेंगे एटी से, तो ये हमारे पास करेक्शन आ जाएगा। फिर सेकंड स्टेप है हमारा S S T, S S T हम फाइंड आउट करेंगे। एस एस टी का फॉर्मूला होता है sigma x square minus C. हमारे पास एक्स स्क्वायर कितना है, हमारे पास एक्स स्क्वायर है ये फोर सेवन इतना, four seven four five, four seven four five put करेंगे। सी हमारे पास ये है, इसको लिखेंगे और उसके बाद सॉल्व करेंगे तो हमारा यहाँ पर एस एस टी निकल जाएगा। फिर बात करते हैं स्टेप थर्ड की। स्टेप थर्ड का फॉर्मूला होता है ये एक्स वन का, सिग्मा एक्स वन का whole square divided by small N plus sigma x two का whole square divided by एन यहाँ पे एन वन एन टू होगा, ठीक है, एन वन ये एन टू एन थ्री, ठीक, ऐसे लेते हैं। यहाँ पे सिर्फ एन एन लिखा हुआ है, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। और लास्ट में होता है माइनस सी, यहाँ पे लिखा हुआ है ये सी, ठीक। उसके बाद इसमें सारी वैल्यू पुट्स करेंगे, तो जो सिग्मा एक्स वन है हमारा थर्टी थ्री है, सिग्मा एक्स टू फिफ्टी है, ऐसे ऐसे करके पूरा माइनस सी तक जाएंगे। अब ये टेन क्या है, टेन हमने ये जो हमारे ये थे ना, ये हमारा कितने पास है, बी वन हमारे पास कितना है टेन, बी टू कितना है टेन, बी थ्री कितना है टेन, यही है स्मॉल एन, ठीक। ये हम टेन लिख देंगे, उसके बाद लास्ट में माइनस सी लिख देंगे, माइनस सी हमारे यहाँ पे करेक्शन है। उसके बाद सबको सॉल्व करेंगे, माइनस सी करेक्शन लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, एस एस आर के निकाल लेंगे। उसके बाद स्टेप फोर में आएंगे। स्टेप फोर में हमारा क्या निकालना है, हमें sum of square between rows, rows को निकालना है। तो रोज़ का भी फॉर्मूला उतना ही होता है, मतलब आर एस एस आर हमें निकालना है, आर मीन्स रो, रो निकालना है तो two forty two three forty one, इसमें हम स्टार्टिंग में ही ऐड किया था ये टू फोर्टी टू और ये थ्री फोर्टी वन, ठीक। और उसके बाद टोटल हम एन कितना लेंगे, तो टेन ट्वेंटी थर्टी और ये फोर्टी, ठीक है। फिर हम आते हैं अपने एस एस आर में, तो यहाँ पे हमने फोर्टी पुट किया और ये two forty two three forty one का होल स्क्वायर माइनस सी, इसको फाइंड आउट करेंगे, सॉल्व करेंगे, हमारा एस एस आर की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। उसके बाद हम आते हैं स्टेप फाइव में। स्टेप फाइव में हम क्या निकालते हैं, एस एस के, मतलब यहाँ अब क्या बात हो रही है कॉलम की, यहाँ रो की बात हो रही थी, यहाँ कॉलम की बात हो रही है। तो कॉलम हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो हम आते हैं ऊपर देखते हैं। यहाँ पे हमने पहले ही से ऐड करके यहाँ पे स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि आपको कॉलम लेके चलना है, दोनों का कॉलम हम लोगों ने ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड किया था ना कि thirty three plus fifty eight कितना जाएगा नाइन्टी वन, ये हमारा क्या है कॉलम हो जाएगा। तो कॉलम हम कितना ले रहे हैं यहाँ पे, हम तो कॉलम ऐड करके नाइन्टी वन हो जाएगा। और उसके बाद जो एन लेंगे स्मॉल एन, वो कितना लेंगे ट्वेंटी लेंगे। अब ट्वेंटी कैसे लेंगे कि हमने यहाँ पे देख रहे हैं ये टेन हम ले रहे हैं और ये इस टेन को ले रहे हैं, तो टेन प्लस टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी होगा। तो वही चीज़ हम लेंगे एन की वैल्यू, तो हम एस एस के में अपने यहाँ पर पुट करेंगे। तो देखो ये ninety one, one thirty eight, one sixty five, one eighty nine और लास्ट में माइनस सी, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये माइनस सी करेक्शन है, ठीक। आप पुट करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी लिखेंगे, सॉल्व करेंगे, एस एस के की वैल्यू निकालेंगे। I hope यहाँ तक क्लियर है। हमारे पास यहाँ पे एस एस के की वैल्यू आ गई। अब आप बात करते हैं स्टेप सिक्स की। स्टेप सिक्स में क्या करते हैं, हमें इंट्रैक्शन निकालते हैं। किसके बीच का इंट्रैक्शन, एस एस आर के, मतलब सम ऑफ स्क्वायर रो और कॉलम, फिर एस एस आर का माइनस एस एस के। तो हमारा जो S S R K minus S S R minus S S K जो भी वैल्यू ऊपर आई है यहाँ पर पुट करेंगे, पुट करके इसको सॉल्व करेंगे तो ये वाली वैल्यू हमारी निकल कर आ जाएगी। अब आता है स्टेप सेवन। स्टेप सेवन में हम क्या करते हैं, एस एस डब्ल्यू निकालते हैं, sum of square within set, ठीक। तो इसका फॉर्मूला होता है S S T minus S S R K.
ये तो एस एस टी हमने ऊपर निकाला है वो पुट करेंगे, एस एस आर के भी हमने निकाला है वो पुट करके इसको निकालेंगे, ये हमारा आंसर आ जाएगा। उसके बाद हम क्या करते हैं इसमें कि हम समरी टेबल बनाते हैं ANOVA का। तो सबसे पहले हम लेते हैं रोज़ इंट्रैक्शंस, ठीक। इंट्रैक्शंस क्या है, ये कॉलम का, यहाँ पे कॉलम की सिर्फ बात हो रही है, और यहाँ पे इंट्रैक्शन क्या है, रो और कॉलम दोनों की बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद विद इन का लिखेंगे और उसके बाद टोटल। तो हमारा रोज़ का जो डी एफ का फॉर्मूला होता है, सबसे पहले ये टेबल में क्या क्या होता है, ये इधर डी एफ होता है sum of square mean of square, ठीक। तो सम ऑफ स्क्वायर हमारे पास क्या है, जो जो हमारे पास रोज़ का आया है वो ऊपर हमने सॉल्व किया है वो चीज़ लिखेंगे। इंट्रैक्शन का भी हमने सॉल्व किया है ऊपर, ये वो पुट करेंगे। इंट्रैक्शन इसमें भी हमने सॉल्व किया हुआ है, ठीक है। इंट्रैक्शन भी ऊपर हमने निकाला था, इसका आंसर आया था, वो पुट करेंगे। विद इन भी हमने निकाला है, वो पुट करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इन सबको टोटल कर देंगे, जो ये आया ना इन सबको टोटल करके यहाँ पर हम लिख देंगे, ठीक। हमने रो का निकाल लिया, इंट्रैक्शन निकाल लिया, इंट्रैक्शन भी निकाल लिया, फिर विद इन निकाल लिया और उसके बाद टोटल करके यहाँ पर हम पुट करेंगे सिंपली। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम्स क्या होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब यहाँ पे रो का सबका फार्मूला अलग अलग होता है। रोज़ का अलग फार्मूला होगा, इंट्रैक्शन का अलग फार्मूला होगा, ठीक। आर आर इंटू सी ये निकाला इंट्रैक्शन, इसका अलग फार्मूला होगा, विद इन का अलग फार्मूला होगा और टोटल का अलग फार्मूला होगा डी एफ के लिए। तो रो माइनस वन, रो हमारे पास कितना था, टू था, टू रो है हमारे पास, ठीक। एक ये रो, एक और एक ये रो, दो रो हुए, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक। Two row two minus one ये हो जाएगा, तो इक्वल टू वन आ जाएगा। उसके बाद कॉलम हमारे पास कितना है, यहाँ पे फोर लिखा हुआ है, तो फोर कॉलम अब कैसे आ रहा है, देखो फोर कॉलम्स, ये B one, B two, B three, ये बी फोर, तो फोर कॉलम्स हो गए और रो कितने हो गए, रो हो गए हमारे पास दो, ठीक। टू कॉलम फोर रोज, ये चीज़ होगा two R four column. Column को के से रिप्रेजेंट करते हैं, रोज़ को आर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं आगे अपने नेक्स्ट पॉइंट पे, इसको फाइंड आउट कर लेंगे। अब आपको पता चल गया कि के की क्या वैल्यू होगी, आर की क्या वैल्यू होगी, पुट करेंगे और डिग्री ऑफ फ्रीडम यहाँ से निकाल लेंगे। उसके बाद क्या करना है, जो डिग्री ऑफ फ्रीडम आया है, जो ये सम ऑफ स्क्वायर आया है, इसको आप डिवाइड करेंगे, तो सम ऑफ स्क्वायर इसको वन से डिवाइड करेंगे तो इतना ही आएगा, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, इसको जो नेक्स्ट है हमारा ये, ये वाली वैल्यू, इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो इतना आ जाएगा। थर्ड क्या है हमारा, इस twenty five point twenty five point four four को थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमारा इतना आएगा, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, एटी थ्री पॉइंट फाइव को सेवेंटी टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा इतना वैल्यू आ जाएगा। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आते हैं हम अपने एफ रेशियो की तरफ। अब हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, F ratio. F ratio rows का अलग निकलेगा, कॉलम का अलग निकलेगा और इंट्रैक्शंस का अलग निकलेगा। तो सबसे पहले हम क्या, इसका फॉर्मूला होता है मीन मीन ऑफ स्क्वायर और variance, mean of square within groups. तो विद इन ग्रुप्स कॉमन रहेगा तीनों में, तो विद इन ग्रुप्स हमारा क्या है वन पॉइंट फाइव वन, तो one point five one, one point five one, one point five तीनों में लिख लेंगे, ठीक, रोज़ कॉलम और इंट्रैक्शंस तीनों में। उसके बाद क्या करना है, हमें सबसे पहले इसका लेना है रोज़ का। तो रोज़ हमारे पास आया है one two two point five one, इसको यहाँ पुट करेंगे। फिर नेक्स्ट क्या है हमारा कॉलम, तो कॉलम हमारा यहाँ पे कितना है eighty three, eighty eight point three one, तो एटी एट थ्री पॉइंट यहाँ पे पुट करेंगे। फिर नेक्स्ट इंट्रैक्शन लेंगे, हमारा इंट्रैक्शन कितना आया eight point four eight, eight point four eight यहाँ पे पुट करेंगे, डिवाइड करेंगे और इसका एफ रेशियो निकाल लेंगे। एफ रेशियो निकालने के बाद हम इसको क्या करेंगे, टेबल डी एफ में देखेंगे, ठीक, टेबल डी एफ में कि हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव लेवल पे कि ये सिग्निफिकेंट है कि नहीं है। अगर सिग्निफिकेंट है तो आप बताएंगे कि ये सिग्निफिकेंट है, अगर सिग्निफिकेंट नहीं है तो आप बताएंगे कि ये सिग्निफिकेंट नहीं है, नॉन सिग्निफिकेंट है। तो इसमें क्या आया है कि सेवन कि कॉलम रोज़ का है, तो रोज़ में क्या आया है सबसे पहले seven point zero zero three point nine seven, तो ये हमने लिखा है significant at level zero point zero one and और यहाँ पे थोड़ा कट गया है, यहाँ पे दोनों में सिग्निफिकेंट होगा, ठीक है, मे बी हाँ हाँ दोनों में सिग्निफिकेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं आप ये वाली वैल्यू काफ़ी बड़ी है और ये वैल्यू काफ़ी छोटी है, तो क्या होगा ये सिग्निफिकेंट होगा। और इन इस केस में क्या होगा, इस केस में भी सिग्निफिकेंट होगा क्योंकि ये वाली वैल्यू काफ़ी बड़ी है इससे, ठीक। उसके बाद इंट्रैक्शंस का देखेंगे, इंट्रैक्शंस में क्या है कि इन दोनों में से कौन सी वैल्यू बड़ी है, ये वाली वैल्यू बड़ी है, तो ये भी क्या होगा सिग्निफिकेंट। तो मतलब हमारा यहाँ पर तीनों क्या होगा सिग्निफिकेंट होगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन लेवल पर भी और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव लेवल पर भी। तो ये आपका था all over ANOVA practical, two way ANOVA practical. I hope आपको समझ में आया है, कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you for watching.